Hello everyone, welcome to Eklavya study point and I am Sachin. आज मैं आप सभी को क्लास 11th के इंग्लिश सब्जेक्ट से आपको the address जो आपका चैप्टर है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स करवाने वाला हूं आपके मिड टर्म एग्जाम्स के लिए। 2024-25 सेशन के स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो है। तो आपको बिल्कुल चैप्टर में जो जो मेन मेन टॉपिक है वहां से ही क्वेश्चन आंसर्स करवाए जाएंगे। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं और आप हमारी वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें www.eklavyastudypoint.com, ठीक है। वहाँ पे भी आपको chapter wise notes, question answer सब मिलते रहेंगे। और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके आप चैप्टर वाइज पीडीएफ ले सकते हो। क्लास 11 ईएसपी ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको जितनी भी पीडीएफ्स हैं वो मिल जाएंगी। तो अब हम चलते हैं आगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, why did the narrator want to forget the address? So इस स्टोरी के अंदर एक एड्रेस है जिसको नरेटर भूल जाना चाहती है, बिल्कुल। So the narrator wanted to forget the address because it reminded her of her painful past. क्योंकि जिस एड्रेस की बात हो रही है वो उसका बहुत ही ज़्यादा पेनफुल पास्ट उससे जुड़ा हुआ है। पास्ट में कुछ बुरा हुआ होगा उस जगह पे। सो होता क्या है, जो उसकी मेमोरीज थी उसकी मदर की and the belongings that were looted during the war. हुआ क्या था, जब वॉर चल रही थी तो भाई उनका जितना भी घर का सामान था उसको लूट लिया गया, लोगों ने अपने घरों में रख लिया लूट लूट कर सामान, और बहुत वॉर चल रही थी खतरनाक वाली। तो उस टाइम पे बहुत पेनफुल पास्ट रहा है नरेटर का। और when she visited Mrs Darling's house she realised that these material things had lost their value, they only brought back painful memories. वो देखती है कि मिसेस डॉर्लिंग के घर पे जो सामान पड़ा है वो उसी का था, जो उसके पास्ट में कभी उसके घर में वो सामान होता था, आज वो किसी और लेडीज़ के घर पड़ा है। लेकिन वो कहते हैं कि अब उस सामान की कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि वो एक पेनफुल पास्ट से जुड़ा हुआ सामान है। So she wanted to leave behind the traumatic past. वो जो ये ट्रॉमेटिक पास्ट था उसको पीछे ही छोड़ देना चाहती थी, मूव ऑन करना चाहती थी अपनी लाइफ में, और जितना भी वो एक पास्ट जुड़ा हुआ है उस एड्रेस से उसको भूल कर उसको हील करना चाहती थी और आगे बढ़ना चाहती थी, ठीक है। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है, what impression do you form of Mrs Darling based on the story. तो ये जो स्टोरी है the address, इसमें एक कैरेक्टर आती है मिसेस डॉर्लिंग नाम से, तो उसका कैरेक्टर कैसा है देखो। सो मिसेस डॉर्लिंग जो है बहुत अपॉर्चुनिस्टिक मौका ढूंढती है भाई, और बहुत सेल्फिश है, बहुत ज़्यादा सेल्फिश वुमेन है, क्योंकि वॉर के टाइम पे she took advantage of the narrator's family. यानी कि जब वॉर चल रही थी तो नरेटर की फैमिली प्रॉब्लम में थी, और ये बंदी जो है मिसेस डॉर्लिंग, ये इसने इतना फ़ायदा उठाया कि उसने जितनी भी उनका वैल्यूएबल सामान था वो सारा का सारा अपने घर पे रख लिया, उठा उठा के लूट कर, ये कहकर कि भाई मैं संभाल कर रखूंगी, उठा के ले गई सब कुछ, वापस भी नहीं दिया। Even after the war she showed no Refused to acknowledge the narrator when she came to reclaim her belongings. जब वो नरेटर वापस उस एड्रेस पे आती है वॉर खत्म होने के बाद, जो लड़की है कि भाई ये मेरे बिलोंगिंग्स हैं, वो रिक्लेम करने आती है, वो बिल्कुल रिफ्यूज़ कर देती है, कुछ नहीं है तुम्हारा, चलो यहाँ से जाओ। सो, उसका बिहेवियर बहुत ही बेकार था, इससे पता चलता है बिल्कुल भी उसको एम्पैथी नहीं है। भाई एक तरफ किसी के वहाँ पे देश में वॉर हुआ, ठीक है, उसके घर पे लोगों ने घुस के मारपीट करी, उसका सामान सारा इधर उधर लूट लिया, आज तुम उसके साथ ये कह रहे हो कि मैं तुम्हारा सामान नहीं दूंगी, तो ये तो बेकार बात है। सो, बिल्कुल कोई कंपैशन एम्पैथी उसके अंदर है नहीं भाई, वो किसी और की सफरिंग का फ़ायदा उठाती है, जो मिसेस डॉर्लिंग है, बहुत ही बेकार विमेन है इस स्टोरी के अंदर। अगला क्वेश्चन है, why did the narrator feel that returning to the address was not worth the effort? जितना एफर्ट नरेटर ने अपने उस एड्रेस पर जो पास्ट में, देखो अब अब तो वो वहाँ पे नहीं रहती है जो नरेटर है, बट उसने जब डिसाइड करा कि मुझे अपने उस एड्रेस पे जाना है, तो उसको वो इतना वर्थ क्यों नहीं लगा जाना? क्योंकि when the narrator visited the house, जिस घर में वो पहले रहा करते थे, so she saw the material belongings, जितनी भी उनका सामान था वो उसी घर में पड़ा था, उसके पास्ट की याद दिला रहा था, बट वो बहुत ही ज़्यादा अलग लग रहा था, क्योंकि भाई मिसेस डॉर्लिंग उसको लूट लूट कर लाई थी, वापस देने का नाम नहीं ले रही थी। सो नरेटर को रियलाइज होता है that her emotional connection to those objects was lost. जो एक कनेक्शन था घर के सामान से, जब तक हम वहाँ रहते थे सामान हमारा था तो भाई थोड़ा कनेक्शन था, बट अब वो किसी और ने रख रखा है लूट कर सामान, तो उससे कोई कनेक्शन नहीं आ रहा था, सिर्फ और सिर्फ पेनफुल यादें जो थी वॉर की वो आ रही थी याद में, तो इस वजह से नरेटर भूल जाना चाहती थी उसको। So the things that once held meaning for her, जो वो सारा सामान पड़ा था एक टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट था और महत्व रखता था उसके लिए, बट अब उसकी कोई सिग्निफिकेंस नहीं थी, ठीक है। और इससे क्या होता है, उसको रियलाइज़ होता है कि भाई ये जो मैं आई यहाँ पे इस एड्रेस पर वापस अपनी चीज़ों को रिक्लेम करने, ये इतना वर्थ नहीं था आना, इतने एफर्ट्स करना, और मेरे को छोड़ देना चाहिए, बेटर यही है कि इन चीज़ों को पास्ट में जाने दूँ। What was the significance of the title the address? Address नाम से जो ये चैप्टर है आपका the address, इसका सिग्निफिकेंस क्या है इस टाइटल का? तो देखो ये जो टाइटल है the address, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है कि वो लड़की नरेटर जो वॉर के टाइम पर अपना घर छोड़कर चली गई थी, बहुत सालों बाद अपने पुराने एड्रेस पे पास्ट के मतलब एड्रेस पर आती है, तो उसको मतलब यहीं से इमोशनल हो जाती है वो। और the address is where Mrs Darling lives, आज उस एड्रेस पर मिसेस डॉर्लिंग नाम से औरत रहती है, the person who took away her family's belongings. और, और ये वो लेडीज, वो औरत है जो इन लोगों का सारा सामान लूट लूट कर अपने घर में सजा के बैठी है। So it is a place tied to memories, और वो जो एड्रेस था बहुत सारी यादें जुड़ी हुई थी, लॉस और पेन भी जुड़ा हुआ था, घर वालों को खोना, अपनी जगह छोड़कर कहीं और जाने का दर्द। सो व्हेन द नरेटर, जो नरेटर है जब वो उस एड्रेस पर जाती है उसको रियलाइज होता है जो कनेक्शन था पास्ट का, जो सामान वगैरह का जो लूट कर ले गई थी, वो अब बहुत ज़्यादा सीवियर हो चुका है और अब उसका कोई वैसा इमोशंस वाला कोई नहीं रहा, भाई कोई बात नहीं, अब वो मूव ऑन करना चाहती है। तो the address जो कि आप कह सकते हो एक टाइम पे एक उसके लिए सिंबल था कि भाई होप का, कि वो वापस जाएगी अपने पास्ट एड्रेस पर, सामान वापस लाएगी। बट जब वो वहाँ पे देखती है तो उसको बहुत पेनफुल मेमोरीज याद आती हैं और मिसेस डोरलिंग भी बहुत सेल्फिश, बहुत बेकार औरत है। How does the theme of loss and recovery manifest in the story? आपकी ये जो स्टोरी है the address, ठीक है, the address स्टोरी के अंदर किस तरीके से लॉस और रिकवरी की बातें आई हैं। तो देखो जो सेंट्रल थीम है वो लॉस है, ठीक है, क्योंकि नरेटर ने अपना घर ही नहीं अपना सामान भी खोया, अपनी माँ को भी खोया है वॉर में। तो स्टोरी बहुत इमोशनल है। वॉर खत्म होने के बाद जो नरेटर है वो ट्राई करती है अपनी चीज़ों को रिकवर करना, जो भी थोड़ा बहुत सामान है उनका जो वो ला सकती थी, जो भी इमोशनल कनेक्शन है सामान का, जो फैमिली बिलोंगिंग्स हैं, बट वो अब उसको नहीं मिल पा रही है, क्योंकि the narrator recovery is not reclaiming the material possessions but about accepting the irreparable loss and moving forward with her life. ये सिर्फ सामान उठाने नहीं आई है, वो एक ऐसा लॉस ठीक करना चाहती थी जो इरिपेरेबल है, जो रिपेयर ही नहीं हो सकता। ऐसा दुख, ऐसा पेन जो अपने घर वालों को खोना, अपने घर को खोना वॉर में, वो दुख सबसे बड़ा होता है। So the recovery is more emotional and psychological as she decided to let go of the past. और अब वो जब सोच लेती है इमोशनल होकर कि भाई मैं अब ट्राई नहीं करूंगी, इस एड्रेस पे दोबारा वापस नहीं आऊंगी, और वो अपना मूव ऑन करने का डिसीजन लेती है। तो लॉस और रिकवरी का ही ये पूरा चैप्टर था। Discuss the role of war in shaping the events and emotions in the story. आज की इस स्टोरी में वॉर का क्या रोल है? तो वॉर का ही तो सबसे क्रूशियल रोल है, क्योंकि वॉर की वजह से नरेटर को अपनी माँ से अलग होना पड़ा, फैमिली से अलग होना पड़ा, घर को खोना पड़ा, तो वॉर की वजह से ही सब कुछ हुआ था। सो इस वजह से उसको लॉस बहुत हुआ है। So the war causes displacement. War होती है तो घर छोड़कर जाना पड़ता है, loss of family, family member मारे जाते हैं, और उनका जो पर्सनल सामान था वो सब सीज कर लिया जाता है, लोग लूट कर ले गए आजू बाजू वाले। तो वॉर के ऊपर ही तो पूरा चैप्टर है अगर देखा जाए तो। इसके अलावा अगर आप देखोगे, it creates a sense of trauma and loss that lingers even after the conflict has ended. और चाहे बेशक से वॉर खत्म हो गई हो, लेकिन जो आज भी उसके मन के अंदर जो वो भाई ट्रॉमा है, जो लॉस है, वो उसका दर्द आज भी है। So the war also exposes the selfishness. यहाँ से हमें सेल्फिशनेस भी पता चलती है ना, वो जो औरत है डोरलिंग की, कि उसने अपॉर्चुनिटी देखकर सामान सारा टपा लिया और अब वापस देने का नाम नहीं ले रही है। सो इस तरीके से उसने फ़ायदा उठाया किसी की फैमिली का, और जो फैमिली सफ़र कर रही थी उस टाइम पे उसका। सो यहाँ पे अगर अब हम देखें ठीक है, अगर हम आगे बढ़ें तो the emotional and psychological impact, जो वॉर का इमोशनल इफेक्ट तो पड़ता ही है, आप अपने मेंबर्स को खो रहे हो भाई, लॉस हो रहा है आपका, इतने लोग मारे जा रहे हैं, और साइकोलॉजिकली भी बहुत इम्पैक्ट पड़ता है। सो इससे क्या होता है, वो अपने पास्ट को जब भी याद करती है कि भाई वो सामान था वो चला गया, मेंबर चले गए, तो वो बिल्कुल एक तो रिवेयर मतलब रिपेयर नहीं हो सकता जो लॉस उसका हुआ है, और कहीं ना कहीं वो स्ट्रगल करते हुए आई है, ठीक है, अपने पास्ट को लेकर। आज भी वो ट्राई कर रही थी कि भाई जो चीज़ें मेरी खोई हुई हैं मैं कुछ तो लिटिल, कुछ थोड़ा बहुत तो वापस ले आऊँ, बट वो इसमें सक्सेसफुल नहीं हो पा रही है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, why does the narrator decide not to ask for the family's belongings back in the end. So अब इतनी बहस होने के बाद नरेटर अब ये डिसाइड क्यों करती है कि मैं ये सामान वापस नहीं लूँगी, क्योंकि नरेटर डिसाइड करती है कि अब मैं सामान वापस नहीं लूँगी, उसको रियलाइज़ हो गया था अब ये सामान मेरे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना वो पहले मेरे लिए मीनिंग रखता था कि जब हम साथ रहते थे। अब इस सामान का क्या करूँगी, मटेरियल का। So they are just material object, सिर्फ और सिर्फ वो ऑब्जेक्ट हैं, मटेरियल्स हैं जो कि मुझे लॉस और पेन की याद दिलवाते हैं वॉर के टाइम की, इसके अलावा इनका कोई रोल अब नहीं है। उसको समझ आ गया है कि अब अगर इसको वापस रिक्लेम करूंगी तो ना तो मेरी माँ वापस आएगी, ना मेरे फैमिली मेम्बर्स वापस आएंगे, ना मेरा घर वापस आएगा। जो एक बार चला गया वो चला गया। उसको रियलाइज़ हो जाता है अब मेरे को जाने देना चाहिए, अपना घर निकलती हूँ और मूव ऑन करने पर ध्यान देती हूँ। अगला क्वेश्चन है, What does the story suggest about the value of memories versus material possessions? देखो भाई, ये स्टोरी में मेमोरीज के बारे में तो दिया हुआ है, कुछ मटेरियल पोजेशंस के बारे में भी बात आई है। देखो ये स्टोरी से हमें क्या पता चलता है, जो नरेटर है वो पहले तो ये सोचती थी कि मैं जाऊंगी, रिक्लेम करूंगी, अपना सामान लेकर आऊंगी, भाई जो भी मेरा सामान है मैं लेकर आऊंगी, मेरी फैमिली की चीज़ें हैं। और वो अल्टीमेटली उसको ये चीज़ समझ आ जाता है कि ये बस मटीरियलिस्टिक ऑब्जेक्ट्स हैं, अब मेरे लोग वापस नहीं आएंगे, मेरा ट्रॉमा कभी ठीक नहीं होगा, मेरी माँ कभी वापस नहीं आएगी, मेरे फैमिली मेम्बर्स वापस नहीं आएंगे। सो जो मेमोरीज हैं मदर की, ठीक है, वो आप समझ सकते हो, वो मदर के साथ जो मेमोरी है, जो मदर को खोया है, वो मदर तो वापस अब आएगी नहीं। सो ये मटेरियल ऑब्जेक्ट्स को लेकर क्या होगा, कुछ नहीं होगा। So the story highlights the idea that material possession are fleeting while memories and emotional connections are more enduring and meaningful. जो मेमोरीज होती हैं, जो कनेक्शन बनाते हैं, वो ज़्यादा एंड्यूरेबल होते हैं, वो ज़्यादा लंबे समय तक चलते हैं। ये मटीरियलिस्टिक चीज़ों का क्या है यार, ये तो कल को टूट जाएगी, खो जाएगी, बिछड़ जाएगी, पर ये यादें तो मन में रहती हैं ना हमेशा। सो ये चैप्टर इस बारे में है। इसी के साथ चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है। अगर आपको क्वेश्चन आंसर समझ में आ गए हैं तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, अपना फीडबैक लिखें और दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।